Hello friends, welcome to our YouTube channel let's crack it. I hope आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड, जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर्स में देखा था कैसे मुगल्स का और चक डायनेस्टी का डाउनफॉल हुआ और मुग़ल डायनेस्टी के बाद कैसे यहाँ पे afghan rule स्टार्ट हुआ। जो afghan rule है फ्रेंड्स, उसको डार्केस्ट एज ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। afghan rule जो है अहमद शाह अब्दाली, जो एक पश्तो एथनिक ग्रुप से बिलोंग करते थे, ये अफ़गानिस्तान के रहने वाले थे, काबुल के। 1747 में अफ़गान जो durrani empire है, इसका क्रोनेशन होता है अफ़गानिस्तान में। ये यहाँ पे फाउंड होता है, ये ये डायनेस्टी फाउंड होती है durrani empire. उसके बाद इसके जो फाउंडर बनते हैं वो अहमद शाह अब्दाली बनते हैं। उसके बाद 1748 से अहमद शाह अब्दाली स्टार्ट करते हैं कश्मीर और इंडिया पे अटैक करना। कहा जाता है अराउंड 8 टाइम्स अहमद शाह अब्दाली ने इंडिया पे अटैक किया। इनका फर्स्ट अटैक जो था 1748 में था, सेकंड अटैक 1750 में था, थर्ड अटैक 1751, फोर्थ अटैक 1753, फिफ्थ अटैक 1762 और सेवन्थ अटैक जो था 1764 और लास्ट अटैक इनका जो इंडिया पे था वो 1767 था। जो 1762 वाला अटैक था इसमें इन्होंने कश्मीर को पूरे तरीके से कंट्रोल में ले लिया था। उससे पहले ये थोड़ा थोड़ा पार्ट जो है कश्मीर का लेते रहे, लेकिन सेवेंटी, 1762 में इन्होंने पूरे कश्मीर को अपने अंडर ले लिया और 1767 में इनने लास्ट अटैक किया था इंडिया पे। जब भी अटैक करते थे तो पहले ये कश्मीर पे अटैक करते थे, फिर ये इंडिया में जाते थे, जो अदर पार्ट है इंडिया के वहाँ जाते थे। अहमद शाह अब्दाली का जो टाइम पीरियड था, जो उनने रूल किया 1762 से 1772 एडी का था और ये दुर्रानी के फाउंडर थे, durrani dynasty के फाउंडर थे, जिसकी कैपिटल उस टाइम पे कंधार में रखी थी इन्होंने और इनको टाइटल मिला था दुर्रे दुर्रानी, पियर्स, पियर्स ऑफ पियर्स। और इनका जो फर्स्ट गवर्नर था उस टाइम पे ऐसा होता था कि जो अफ़गान के जो भी रूलर्स थे वो खुद यहाँ पे रूल नहीं करते थे। अराउंड कहा जाता है 28 गवर्नर जो थे अफ़गानिस्तान के, उन्होंने यहाँ पे रूल किया। कुछ पॉलिटिकल इश्यूज जो काबुल में चल रहे थे तो उसकी वजह से ये यहाँ पे सिर्फ गवर्नर्स ने ज़्यादा रूल किया। और फर्स्ट गवर्नर जो इनके थे अब्दुल्ला इसाक अक्साई था, जिनका सिंबल नाम था, आ, सिंबल दिया गया था तराने जालिम। वो कहा जाता है ये बहुत जालिम थे, बहुत जुल्म करते थे लोगों पे, इनको आ, तराने का सिंबल दिया गया था। और इन्होंने 1752 में जो मुग़ल आर्मी को इन्होंने हरा दिया था और मुग़ल्स का पूरा एंड कर दिया था, जो मुग़ल्स रूल था यहाँ कश्मीर में, इसी रूल, इसी गवर्नर ने मुग़ल्स का यहाँ पे एंड किया था।
कुछ पॉलिटिकल इश्यूज जो चल रहे थे काबुल में, उसकी वजह से 28 गवर्नरों गवर्नरों को कश्मीर भेजा गया और उन्होंने अराउंड 67 ईयर जो कश्मीर कश्मीर में का अफ़गानी रूल चला, उनको उन्होंने यहाँ पे रूल किया 28 गवर्नर ने। और अहमद शाह अब्दाली की जो डेथ हो जाती है वो 4 जून 1772 में होती है। उनके ही जो कैपिटल था कंधार में, वहाँ उनकी डेथ हो जाती है और वहीं उनकी ग्रेव है। उसके बाद इनके सक्सेसर आते हैं तैमूर शाह दुरानी। तैमूर शाह दुरानी बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं मिडवल जो हिस्ट्री है इंडिया की, वहाँ उनने बहुत सारे जो अटैक किए थे यहाँ पे इंडिया पे किए थे। तैमूर शाह दुरानी का जो टाइम पीरियड था वो 1772 से लेके 1793 एडी का था। उन्होंने यहाँ पे कश्मीर में जो है रूल किया। उन्होंने कैपिटल को जो है कंधार से काबुल ट्रांसफ़र किया था, जो पहले आ, काबुल थी, फिर उनने उसको जो पहले कंधार थी वहाँ से फिर उन्होंने काबुल ली और अपनी एक विंटर कैपिटल बना दी पेशावर पाकिस्तान में 1776 में। ये उन्होंने पेशावर पाकिस्तान में जो अभी है वहाँ पे इन्होंने अपनी विंटर कैपिटल बना दी। और इनकी वाइफ का नाम था, इनकी तीन वाइफें थी, गौहरुन्निसा बेगम, मरियम बेगम गौहर और शाह बेगम आयशा, ये इनकी वाइफ का नाम था। और इनके सन जो थे, इनके बेटे थे ज़मान शाह दुरानी, महमूद शाह दुरानी जिन्होंने बाद में यहाँ पे रूल किया, और शाह सुजन दुरानी, इन तीनों ने यहाँ पे रूल किया था कश्मीर में। सरहिंद सिटी जो है इनको वेडिंग गिफ्ट मिला था, एज ए डौरी इनको मिला था गिफ्ट जो है सरहिंद सिटी। उसके बाद ये पंजाब, कश्मीर और सरहिंद के ये गवर्नर भी रहे एक साल के, 1757 से लेके 1758 एडी तक। और उस टाइम पे इनकी एज जो थी वो टोटल नाइन ईयर की एज थी, उस टाइम पे ये गवर्नर रहे थे। और इन्होंने मुल्तान को जो है कैप्चर किया था 1780 में, इन्होंने मुल्तान को भी कैप्चर किया था। और इनकी बाद में डेथ हो जाती है 1793 में काबुल में, और ये कैंसर की वजह से इनकी डेथ हो जाती है। और इनकी जो है ग्रेव है वो मुर्ग में है, वहाँ पे ही। तो उसके बाद आ, इनके सक्सेसर आते हैं इनके बड़े वाले बेटे ज़मान शाह दुर्रानी, जिनका टाइम पीरियड था 1793 से लेके 1801 एडी का, इन्होंने यहाँ पे रूल किया। मई एटीन सेवनटीन नाइन थ्री में इन्होंने जो अपना जो है सरदार पाइंदा खान के साथ मिलके थ्रोन को असेंड किया था। इनके उस टाइम पे बहुत रेबेलियंस थे, इनके भाई थे, कुछ रिश्तेदार थे, तो वो इनको बनने नहीं दे रहे थे रूलर। लेकिन जो इनके एक गवर्नर थे सरदार पाइंदा खान, उनके साथ मिलके इन्होंने थ्रोन को थ्रोन को असेंड कर लिया। उसके बाद इन्होंने जो इनके फादर के टाइम पे जो भी इनके रिश्तेदार इनके ख़िलाफ़ थे उनको इन इनने कंबाइन करने की बहुत कोशिश की। जो भी इनसे ख़िलाफ़ नाराज़ थे तैमूर के टाइम पे, जो भी इनके जो भी रिश्तेदार ख़िलाफ़ थे उनको इनने काफ़ी कोशिश की एक साथ करने की। और इनके टाइम पे रंजीत सिंह ने लाहौर को जो है ऑक्यूपाई कर लिया था 1799 में। जो रंजीत सिंह जो थे आगे जो सिख रूलर के फाउंडर बने थे उन्होंने इनके टाइम पे लाहौर को इनसे ऑक्यूपाई कर लिया और इनकी बाद में डेथ हो जाती है। इनकी जो ग्रेव है वो हज़रत सैफुद्दीन फ़ारूकी रोज़ा शरीफ फतेहगढ़ फतेहगढ़ में है, जो इनकी डेथ होती है 1844 में इनकी डेथ हो जाती है। उसके बाद इनके सक्सेसर आते हैं इनके भाई मोहम्मद शाह दुर्रानी, जिनका बहुत शॉर्ट पीरियड टाइम था 1801। इन्होंने बाद में फिर से रूल किया था यहाँ पे, इनका टाइम पीरियड था 1801 और 1803 तक एडी तक। ये भी एक पश्तो एथनिक ग्रुप से थे, उसी ग्रुप से जिससे अहमद शाह अब्दाली थे। और इनकी मदर का नाम जो था वो ज़ोहरा बेगम था। इनने कोई ज़्यादा कंट्रीब्यूशन यहाँ की जो है हिस्ट्री में कुछ किया नहीं, जहाँ पे कोई कश्मीर में उनका ज़्यादा टाइम पीरियड रूल चला नहीं, तो ज़्यादा कोई कंट्रीब्यूशन इनने नहीं किया। और इनके सक्सेसर बनते बाद में शाह शुजा शाह दुर्रानी, इनके ही भाई दुर्रानी बनते हैं, जो गवर्नर थे सेवनटीन नाइन्टी एट से लेकर एटीन ज़ीरो वन तक हेरात और पेशावर के गवर्नर थे। वो बाद में यहाँ पे रूलर बनते हैं और इनकी भी डेथ हो जाती है बाद में अप्रैल फाइव फोर्टी एटीन फोर्टी टू में इनकी डेथ हो जाती है। इनके बाद फिर से महमूद शाह दुर्रानी रूल के लिए आते हैं, इनको जो है इनसे कैप्चर कर लेते हैं दोबारा से और फिर यहाँ पे महमूद शाह दोबारा दोबारा से यहाँ पे रूल करते हैं 1809 से लेके 1808 तक यहाँ पे फिर से कश्मीर में वो रूल करते हैं। और बाद में इनकी डेथ हो जाती है महमूद शाह दुर्रानी की अठारह अप्रैल 1829 को इनकी डेथ हो जाती है और इनको सक्सेस करता है आगे सुल्तान अली शाह दुर्रानी। तो इनको सुल्तान अली शाह दुर्रानी एक ही साल यहाँ पे रूल करते हैं 1818 से लेके 1819 एडी तक। और इनके बाद इनके बेटे सक्सेसर हो जाते हैं अयूब शाह दुर्रानी, यहाँ पे रूल करते हैं। वैसे तो उनने जो 1819 तक ही अफ़गान का रूल रहा, उसके बाद तो सिख्स ने यहाँ पे अपना जो है पूरा रूल जमा लिया था, लेकिन इन्होंने as a dependent as a dependent इन्होंने यहाँ रूल किया, इंडिपेंडेंट नहीं थे। 1823 तक इन्होंने यहाँ पे रूल किया एज ए डिपेंडेंट रूलर। और इन्होंने शाह अली शाह को मार के ये थ्रोन को असेंड किया था, अपने जो बाप को मार के इन्होंने अपने थ्रोन को असेंड किया था, यहाँ पे रूलर बने थे। और इनकी डेथ हो जाती है 1837 एडी में, अक्टूबर 1837 में। 1819 में कश्मीर जो है वो पार्ट बन जाता है लाहौर का। उस टाइम पे लाहौर में जो थे वो रंजीत सिंह, राजा रंजीत सिंह रूल कर रहे थे, सिख रूलर थे, वो वहाँ पे रूल करते थे, वो कैप्चर कर लेते हैं कश्मीर को अपने अंडर। और 1819 से सिख रूल स्टार्ट हो जाता है कश्मीर में। और जो लास्ट रूलर थे अफ़गान के वो जब्बार खान थे। जैसे आपको पता ही है 28 रूल गवर्नर्स जो थे अफ़गान ने यहाँ भेजे थे। जो उनके रूलर्स थे वो काबुल में ही रहते थे, उनकी कैपिटल वहाँ थे और वहाँ से ही रूल करते थे और यहाँ उनकी एडमिनिस्ट्रेशन को उनके गवर्नर्स चलाते थे। और लास्ट गवर्नर जो थे वो जब्बार खान थे और उनके फर्स्ट गवर्नर जो थे अब्दुल्ला खान इसाक अक्साई था। और कहा जाता है जितने भी जो गवर्नर्स थे अफ़गान के वो बहुत क्रूड और ब्रूटल थे, बहुत जुल्म करते थे यहाँ के लोगों पे, लोकल लोगों पे।
और इसीलिए जो afghan rule है उसको डार्केस्ट एज कहा जाता है कश्मीर का। फ्रेंड्स, हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होने जा रहा है वो Sikh rule in Jammu and Kashmir में होने जा रहा है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, हमारा कंटेंट अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें और हमारे Telegram को ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और जाके वहाँ डेली बेसिस क्विज होते हैं तो उसके लिए ज्वाइन करें हमारे Telegram channel को और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you friends.